गुड मॉर्निंग बच्चों। तो बेटा आज हम आपको जो चैप्टर एक्सप्लेन करने वाले हैं, the name of the chapter is algebra. It is your chapter number 11। तो बेटा सबसे पहले आपको बताना चाहते हैं कि अलजेब्रा एक्चुअल में क्या होता है। तो आपने इस चैप्टर के बारे में अभी अब स्टार्टिंग हो रही है तो पहले तो नहीं पढ़ा है, लेकिन इसके बारे में कुछ आपको जानकारी पहले से ही है। जैसे मैथमेटिक्स में आप क्या चीज़ पढ़ते हैं, सबसे पहले आपकी नॉलेज में आएगा नंबर्स। तो जितने भी नंबर्स मैथमेटिक्स के अकॉर्डिंग आते हैं उसको कहते हैं हम अर्थमेटिक्स। अर्थमेटिक का मतलब नंबर्स का एक्सप्लेनेशन, यानी कि 1 2 3 4 यानी what ever number, जितने भी नंबर आपको पता है वो अर्थमेटिक के अकॉर्डिंग आते हैं। अब कुछ डायग्राम से रिलेटेड भी मैथमेटिक्स का क्वेश्चन पोर्शन होता है, उसे हम कहते हैं ज्योमेट्री। ओके, अब now begin the study of another branch of math, it is called algebra. अब अलजेब्रा में क्या होता है? अब अलजेब्रा में हम मैथ्स की चीजों को अल्फाबेट के अकॉर्डिंग रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, सपोज अ Pankaj have a N number of bananas, मान लो पंकज के बाद एन नंबर्स ऑफ बनाना है या ए नंबर ऑफ बनाना है। तो अगर किसी वैल्यू को हम सपोज करते हैं, किस चीज में सपोज करते हैं, एज अ अल्फाबेटिकल, ठीक है, यानी कि ए बी सी डी या एक्स वाई जेड, तो उसे हम कहते हैं representation in algebraic form. Okay, तो एल्जेब्रिक फॉर्म में ये सारी चीजें आपको यहाँ पर स्टडी करनी है। नाउ अब इसमें आपका अगला जो स्टेप दे रखा है, it is matchstick patterns. अब ये क्या होता है, चलो इसके बारे में आपको थोड़ा सा बताते हैं। तो it is basically based on activity purpose mathematics. तो यहाँ पर एक्टिविटी के रूप में कुछ मैथ्स के पैटर्न को समझाया गया है। जैसे एक बच्चे ने एल का शेप बनाया with the well help of matchstick, माचिस की तीलियों से उसने क्या बनाया, एल बनाया। तो अगर इसको हम पैटर्न को स्टडी करें तो एक एल बनाने में कितनी माचिस की तीली यूज हुई, 1 2। अगर हम दो बार एल बनाएं तो 1 2 3 4। अगर हम तीन बार बनाएं तो 1 2 3 4 5 6। ठीक है, इस तरह से उन्होंने एक एक्टिविटी बनाई और नंबर ऑफ एल को बनाया with the help of matchstick. इसको हम चाहें तो टेबल के अकॉर्डिंग भी स्टडी कर सकते हैं। जैसे एक एल बनाने में कितनी मैचस्टिक का यूज हुआ, दो का, दो को बनाने में चार का, तीन को बनाने में छह का, चार को बनाने में आठ का। ऐसे करके उन्होंने पैटर्न को स्टडी किया और ये वैल्यू को बनाया। ओके, तो यहाँ पर इसमें अब आप कहेंगे सर अलजेब्रा क्या है, तो अलजेब्रा क्या है, अलजेब्रा होता है इसका फॉर्मूला क्रिएट करना, रूल्स को क्रिएट करना। तो यहाँ अगर इस पैटर्न को आप समझें तो आपको दिखाई दे रहा है कि हर बार नंबर क्या हो रहा है, डबल हो रहा है, यानी कि जो भी नंबर है उसका क्या हो जाता है, डबल हो जाता है। सिक्स पैटर्न एल बनाने के लिए हमें ट्वेल्व मैचस्टिक की जरूरत पड़ेगी, डबल हो गया ना। सेवन बनाने के लिए फोर्टीन की जरूरत पड़ेगी, यानी डबल का मतलब हर बार कितने का मल्टीप्लाइड हो रहा है, टू का मल्टीप्लायर हो रहा है। तो यानी कि इसको अगर हम एक फॉर्मूले के अकॉर्डिंग रिप्रेजेंट करना चाहें तो वो रिप्रेजेंट कर सकते हैं हम टू एन से, ठीक है। वाई वी आर पुटिंग, हम मल्टीप्लाई टू का क्यों कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ वैल्यू क्या हो रही है, हमेशा डबल हो रही है। सभी नंबर में कितने का मल्टीप्लाई हो रहा है, टू का इंटू हो रहा है, इसलिए उन्होंने टू एन से रिप्रेजेंट किया। अभी आपको हम और एक एग्जाम्पल बताएंगे, ठीक है। इसी पैटर्न के अकॉर्डिंग यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है ये सी के पैटर्न को। The same procedure they are applying here, ठीक है। इसी तरह से उन्होंने एक और बनाया हुआ है, वो है एफ के पैटर्न को, ठीक है। तो अभी आपको हम स्टार्ट करते हैं इसकी exercise and I will explain you how to solve the question of 11.1 exercise. तो देखिए यहाँ क्या कहा गया है, find the rule which gives the number of matchstick required to make the following matchstick pattern, यानी कितनी माचिस की तीली की जरूरत पड़ेगी हमें, ठीक है, ये पैटर्न को बनाने के लिए। और इसके लिए हम क्या रूल बना सकते हैं, रूल का मतलब क्या होता है ये भी मैं अभी आपको समझाता हूं। Okay, so let's start the first question of your 11.1 exercise. Now first question आपको दे रखा है a pattern of letter T. अब टी के लिए हम देखें तो वो एक टी बनाया तो एक माचिस की तीली ऐसे लगा दी और एक ऐसे लगा दी, यानी एक बार टी बनाने में हमें कितनी माचिस की तीली की जरूरत पड़ेगी, एक ये हो गई और एक ये हो गई। अगर हम दो टी बनाते हैं तो फिर से यहाँ पर एक लगानी पड़ेगी, एक यहाँ लगानी पड़ेगी, यानी कि एक के लिए कितने टी की जरूरत पड़ रही है, दो तीलियों की जरूरत पड़ रही है। अगर दो हम बनाते हैं टी तो देखो एक दो तीन चार, यानी कि चार की जरूरत पड़ेगी। अगर हम तीन बनाते हैं, देखो एक और हमने बनाया, एक माचिस की तीली और लगाई, एक और लगाई, ओके, तो एक दो तीन चार पाँच और छह, तो छह की जरूरत पड़ेगी। यानी हर बार नंबर क्या हो रहा है हमारा, डबल हो रहा है। तो डबल हो रहा है मतलब डबल कब होता है, जब इसमें कितने का इंटू करते हैं हम, टू का मल्टीप्लाइड करते हैं, तो वो नंबर क्या हो जाता है हमारा, डबल हो जाता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि रूल क्या होगा लेटर टी को बनाने के लिए, तो लेटर को टी को बनाने के लिए रूल हो जाएगा टू एन। आप चाहो तो यहाँ एन लगा दो, या ए से लेकर जेड तक में कोई भी अल्फाबेट लगा दो। अब ऐसा क्यों किया हमने, why we are putting this alphabet? तो इसका मतलब एन हमारा किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट करता है। जैसे एन अगर मान लीजिए हम एक टी बना रहे होते तो एन की जगह क्या रख देंगे, वन, तो टू इंटू वन आंसर क्या आ जाएगा, टू। देखो ये आ गया आंसर हमारा। अगर मान लो हम दो टी बना रहे हैं तो एन की जगह क्या रख देंगे, दो रख देंगे, तो क्या हो जाएगा, टू इंटू टू यानी कि फोर। देखो ये हमारा आंसर आ जाएगा। अगर मान लो हम तीन टी बना रहे हैं तो हम एन की जगह क्या रख देंगे, थ्री रख देंगे। तो एन हम किसी भी वैल्यू को रिप्रेजेंट करा सकते हैं। और यही नहीं, हम मान लीजिए सौ बार टी बना रहे हैं तो एन की जगह हंड्रेड रख सकते हैं। तो मतलब ये फॉर्मूला हमको बताता है कि हम कितने भी टी को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ठीक है, अब इसी तरह से इसके सारे के सारे क्वेश्चन हैं, not only this, सारे के सारे क्वेश्चन। देखो मैं आपको एक और बताता हूं, इसी का बी वाला पार्ट। अब बी वाले पार्ट में क्या कहा गया है, उन्होंने लेटर लिया जेड। अब जेड में हम देखेंगे वन टू थ्री, तो एक बार बनाने के लिए कितने तीलियों की जरूरत पड़ेगी, तीन। अगर हम दो बार बनाते हैं तो एक बार फिर से लगाया, फिर एक बार लगाया और फिर एक बार लगाया, तो अब वो तीन ही हो गई, तीन ही हो गई, यानी दो बार लगाने के लिए कितने की जरूरत पड़ेगी, छह की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ भी क्या हो रहा है, ठीक है, कितने का इंटू हो रहा है, वन में कितने का इंटू हुआ कि थ्री आ गया, थ्री का। टू में कितने का इंटू किया हमने कि सिक्स आ जाए, थ्री का। तो यहाँ पर हर बार कितने का मल्टीप्लाइड हो रहा है, थ्री का। तो अगर हम रूल बनाने के लिए कहें तो इसका रूल बनाने के लिए क्या हो यूज हो जाएगा, रूल इसका थ्री एन। तो एन क्या रिप्रेजेंट करता है यहाँ पर, नंबर ऑफ मैच स्टिक को, मतलब हम जितने भी पैटर्न बना सकते हैं। ठीक है, जैसे मान लो हम एक बार लेटर जेड बनाते हैं तो एन की जगह वन रख देंगे, तो कितनी तीलियों की जरूरत पड़ेगी, थ्री इंटू वन यानी कि थ्री मैच स्टिक की जरूरत पड़ेगी। मान लो हमें यहाँ पर दो बार जेड बनाना है तो एन की जगह क्या रख देंगे हम, टू रख देंगे, तो थ्री टू जा सिक्स, यानी कि कितनी तीलियों की जरूरत पड़ेगी हमें, सिक्स की जरूरत पड़ेगी। तो एन रिप्रेजेंट करता है क्या इसको, नंबर ऑफ जेड को, और थ्री एन रिप्रेजेंट करता है किसको, नंबर ऑफ मैच स्टिक को। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन के सारे के सारे लेटर्स को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। Okay, one more I am explaining you and this is the C part. ये क्या है, a pattern of letter U as this. अब आपको यू दे रखा है, यू के लिए उन्होंने एक तीली ऐसे लगाई, एक ऐसे लगाई और एक ऐसे लगा दी। तो कितनी तीली का यूज हुआ उन्होंने, एक दो तीन।
एक यू बनाने के लिए तीन उन्होंने तीलियों का यूज किया। अगर हम दो बनाते, ठीक है, दो बनाते तो क्या हो जाता, फिर से उन्होंने इस तरह से इसको आगे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा एक और यू बनाने के लिए सिक्स का यूज हो जाएगा। ऐसे ही अगर हम और बनाते, तीन बनाते, ठीक है, तो क्या हो जाता हमारा यहाँ पर हर बार कितना इंटू हो रहा है, थ्री का इंटू हो रहा है, और थ्री का इंटू हो रहा है तो इसके लिए क्या फॉर्मूला बनेगा हमारा लेटर यू के लिए, three N, same like this. बस उन्होंने पैटर्न को चेंज कर दिया, बाकी उन्होंने सेम प्रोसीजर को अप्लाई किया हुआ है। इसी तरह से इसको नेक्स्ट दे रखा है अब पैटर्न ऑफ लेटर वी। अब वी में देखिए एक मैचस्टिक का यूज ये किया और एक ये किया, तो एक बार वी बनाने के लिए कितना यूज किया, एक बार बनाने के लिए दो मैचस्टिक का यूज किया। तो अगर हम एक और बनाते हैं, एक मैचस्टिक लगाएंगे, दूसरी मैचस्टिक लगाएंगे, तो हमने दो अगर बनाए तो चार का यूज हो रहा है। तो यहाँ कितने का मल्टीप्लाइड हो रहा है, टू का मल्टीप्लाइड हो रहा है। तो अगर हम फॉर्मूला बनाएंगे तो क्या हो जाएगा इसका फॉर्मूला, टू एन हो जाएगा। ओके, इसी तरह से बाकी सारे लेटर भी कर सकते हैं। ये देखा करिए कितनी मैचस्टिक का यूज होता है। ऐसे ही नेक्स्ट है आपका पैटर्न ऑफ लेटर ई। अब ई में हम देखें तो देखो एक, दो, तीन, चार और ये पांच, यानी एक बार ई बनाने में पांच बार का यूज हुआ। एक और बनाएंगे तो फिर से वही एक, दो, तीन, चार और पांच, यानी कि एक बार बनाने में पांच का यूज हुआ, दो बार बनाने में पांच, ये पांच यानी दस का यूज हुआ। तो यहाँ आपको सिंपल दिखाई दे रहा है किसकी टेबल बन रही है, फाइव की टेबल बन रही है। तो कितने का मल्टीप्लाई हो रहा है, फाइव का मल्टीप्लाई हो रहा है। तो रूल के लिए हम क्या लिखेंगे, फाइव एन लिखेंगे। ओके, इस तरह से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। Again they are applying the same method for the letter S. S के लिए उन्होंने क्या यूज किया, एक मैचस्टिक, एक, दो, तीन, चार, पांच। एक और बनाना हो तो एक, दो, तीन, चार, पांच, यानी एक को बनाना है तो पांच, दो को बनाना है तो फाइव और फाइव टेन हो जाएंगी। ओके, तो इसमें कितने का इंटू हो रहा है, फाइव का मल्टीप्लाई टेबल बन रहा है, यानी कि फॉर्मूला हो जाएगा फाइव एन। सिमिलरली अगर हम लेटर ए के लिए बनाते हैं तो देखो one, two, three, four, five और सिक्स, तो यहाँ सिक्स का यूज हो रहा है, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा इसका, सिक्स एन बन जाएगा। इस तरह से आप इसके फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। Okay students, good bye all of you.